पिछले वीडियो में हमने बात किया था पोलियोमाइलिटिस के बारे में, यानी कि पोलियोमाइलिटिस डिसीज़ हमारे बॉडी में कैसे स्प्रेड करता है और मसल्स को कैसे ये पैरालाइज करता है। यहाँ पर हम देखेंगे post polio syndrome and polio vaccines के बारे में। आम, ये एक मसल है जिसके साथ कुछ न्यूरॉन्स कनेक्टेड हैं। ये जो ब्लू कलर का न्यूरॉन है ये पोलियो अफेक्टेड न्यूरॉन है, लेट्स अज्यूम। और इसके आसपास जो ग्रीन कलर के न्यूरॉन्स हैं ये हेल्दी न्यूरॉन्स हैं, यानी कि ये पोलियो अफेक्टेड न्यूरॉन्स नहीं हैं, ये हेल्दी हैं। जो ब्लू कलर का न्यूरॉन है वो जो पोलियो अफेक्टेड है वो कोई भी सिग्नल मसल तक कैरी नहीं कर सकता है, इसीलिए इस न्यूरॉन के साथ अटैच जो मसल होगा वो पैरालाइज हो जाना चाहिए पोलियो अफेक्टेड होने के बाद। लेकिन जब ये ब्लू कलर का न्यूरॉन जो पोलियो अफेक्टेड है ये जब सिग्नल कैरी नहीं कर पाता है तब इसके आसपास जो हेल्दी न्यूरॉन्स हैं वो अपने ब्रांचेस स्प्रेड कर देते हैं इस न्यूरॉन के मसल्स की तरफ और उस मसल में सिग्नल ट्रांसफ़र करने में हेल्प करते हैं। ऐसे ये पोलियो का जो सिम्टम है वो धीरे-धीरे कम हो सकता है। लेकिन एज बढ़ने के साथ-साथ जब एज बढ़ जाता है तो सारे न्यूरॉन्स जो हमारे बॉडी के नॉर्मल न्यूरॉन्स हैं वो धीरे-धीरे या तो डेड हो जाते हैं या फिर वीक हो जाते हैं। तब ये और सिग्नल कैरी नहीं कर पाते हैं। तब जो पोलियो सिम्टम था जिस मसल में, उस मसल में भी ये अब और हेल्प नहीं कर पाते हैं, इसीलिए तब उस मसल में फिर से पोलियो के सिम्टम्स आ जाते हैं। इसी को कहा जाता है Post Polio syndrome, जो यूजुअली ओल्ड एज में देखा जाता है, क्योंकि इस एज में वो हेल्दी न्यूरॉन्स भी और हेल्प करने के काबिल नहीं रहते हैं। इसे कहते हैं Post Polio syndrome. अब हम बात करेंगे Polio vaccine के बारे में। Polio vaccine दो तरह के अवेलेबल हैं, एक है Sabin वैक्सीन और दूसरा है Salk vaccine. इसके अंदर कुछ बेसिक डिफरेंसेस हैं, उन डिफरेंसेस को हम पहले जानेंगे। Sabin वैक्सीन एक ओरल वैक्सीन है, यानी कि इस वैक्सीन को ओरली इनटेक किया जाता है। और जो Salk vaccine है ये एक इंजेक्शन है, यानी कि ये इंजेक्शन के ज़रिए बॉडी के अंदर लिया जाता है। Sabin वैक्सीन को OPV भी कहा जाता है। OPV मतलब ओरल Polio vaccine. और Salk vaccine को IPV कहा जाता है। IPV का फुल फॉर्म है इनएक्टिवेटेड Polio vaccine.
अब आते हैं कि वैक्सीन होता क्या है। वैक्सीन किसी भी डिज़ीज़ का अगर हम वैक्सीन बना रहे हैं, जैसे कि पोलियो का पोलियो का जो वायरस होता है, या तो उस वायरस को किल करके या फिर उस वायरस को वीक करके, यानी कि उसका पावर जो है उसे कम करके, एटीन्यूएट करके बॉडी के अंदर इंसर्ट किया जाता है। इससे क्या होता है, जो वायरस है वो हमारी बॉडी में वो डिज़ीज़ कॉज नहीं कर सकता, लेकिन उस एंटीजन को रिसीव करने के बाद बॉडी उसके अगेंस्ट एंटीबॉडीज़ बनाता है। इससे फ़ायदा ये होता है कि जब कोई एक्टिव वायरस हमारी बॉडी में अटैक करता है, तब वो एंटीबॉडी आसानी से उस वायरस के साथ फाइट करके उसे रिमूव कर सकता है। जो Sabin वैक्सीन है उसमें लाइव एटीन्यूएटेड यानी कि वीकेंड वायरस यूज़ किया जाता है, और जो Salk वैक्सीन है उसके अंदर किल्ड और डेड वायरस यूज़ किया जाता है। ये Sabin और Salk का एक बेसिक डिफरेंस है। ये जो Sabin वैक्सीन है ये बनाया था साइंटिस्ट एल्बर्ट Sabin ने, और इनके नाम से ही इस वैक्सीन का नाम है Sabin वैक्सीन। और Salk वैक्सीन बनाया था जोनस Salk ने। Sabin वैक्सीन काफ़ी चीप है, इसीलिए ये बहुत सारे जगहों में ज़्यादा यूज़ होता है, और Salk वैक्सीन थोड़ा सा कॉस्टली है, इसीलिए ये थोड़ा कम यूज़ होता है। Sabin vaccine humoral and cell mediated immunity दोनों में काम करता है, लेकिन Salk वैक्सीन सिर्फ ह्यूमोरल इम्यूनिटी में काम करता है। ये छः मेन डिफरेंसेस हैं Polio vaccine Salk और Sabin में।